Dosto आज की इस video में आप लोग ये सीखने वाले हैं कि बहुपद कैसे पहचानते हैं, यानी कि अगर आपको व्यंजक दिया गया है और अगर आपको बताना है कि वो व्यंजक बहुपद है कि नहीं है तो आप लोग कैसे पहचानेंगे। जैसे आप लोग देख सकते हैं कि ये सब व्यंजक है। अब व्यंजक क्या होता है इस video में आप लोग ये भी सीखेंगे। तो ये सभी व्यंजक है, तो आपको बताना है कि इनमें से कौन-कौन व्यंजक बहुपद है और कौन-कौन व्यंजक बहुपद नहीं है। तो देखिए ये जो video है ये बहुपद के ऊपर ये पहली video है, तो आप लोग इसे अच्छे से समझिएगा, क्योंकि आगे आने वाली वीडियोस में मैं आपको बहुपद का गुणा बताऊंगा, बहुपद का जोड़ बताऊंगा, घटाना बताऊंगा, बहुपद का भाग बताऊंगा। तो अगर आपको ये नहीं समझ में आएगा तो फिर आगे आने वाली वीडियोस में थोड़ा दिक्कत हो सकता है। और ये जो है बहुपद का एकदम बेसिक video है, अगर आपको बहुपद के बारे में कुछ भी नहीं आता है तो भी आप लोग इस वीडियो को देखिए, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। तो चलिए video शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले तो हम लोग ये समझ लेते हैं कि चर क्या होता है, अचर क्या होता है। तो देखिए मैं आपको जितना भी चीज़ें समझाऊंगा आप लोग उसे ध्यान से समझिएगा, क्योंकि अगर आप ये सब चीज़ समझ जाते हैं तो फिर आप बहुपद पहचान जाएंगे, ठीक है ना। तो ये सब आप समझिए अच्छे से। तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि चर क्या होता है, अचर क्या होता है। तो देखिए बहुपद को बोलते हैं polynomial इंग्लिश में, चर को इंग्लिश में कहते हैं variable, ठीक है। तो चर होता क्या है, तो देखिए इंग्लिश में पूरे कितने लेटर होते हैं, पूरे 26 लेटर होते हैं, यानी कि ए बी सी डी ऐसे करके पूरा एक्स वाई जेड काउंट करेंगे तो पूरे 26 लेटर होते हैं। तो उन सभी इंग्लिश वाले लेटर को हम लोग चर कहते हैं, ठीक है ना। यानी कि ए को चर कहेंगे, बी को चर कहते हैं, सी को चर कहते हैं, एक्स को चर, चर कहेंगे, वाई को चर कहेंगे, जेड को। यानी कि चर कितने होते हैं, पूरे 26 चर होते हैं, इनको हम चर कहते हैं। अब अचर क्या होता है, तो देखिए अचर को इंग्लिश में कहते हैं constant. अब देखिए जितनी भी संख्याएं मौजूद हैं, मतलब इस दुनिया में जितनी भी संख्याएं मौजूद हैं उन सभी संख्याओं को हम लोग अचर कहते हैं, चाहे वो पूर्ण संख्या हो, चाहे वो परिमेय संख्या हो, चाहे वो अपरिमेय संख्या हो, चाहे वो प्राकृतिक संख्या हो, उन सभी संख्याओं को हम अचर कहते हैं। जैसे देखिए 5, 3, 2, इन सबको अचर कहेंगे, माइनस पाँच को अचर कहेंगे। यहाँ पे देखिए रूट तीन अपरिमेय संख्या है तो इसको भी हम लोग क्या कहेंगे, अचर कहेंगे। ये भी अपरिमेय संख्या है, इसको भी अचर कहेंगे। ये परिमेय संख्या है, इसको भी अचर कहेंगे। ये आपका पूर्णांक है तो इसको भी अचर कहेंगे। मतलब आप इतना बस समझिए कि जितनी भी संख्याएं मौजूद हैं उन सभी को हम अचर कहते हैं, ठीक है। तो I hope आपको समझ आ गया होगा कि चर क्या होता है, अचर क्या होता है। अब हम लोग समझ लेते हैं व्यंजक क्या होता है और फलन क्या होता है। तो देखिए व्यंजक को हम लोग कहते हैं expression इंग्लिश में, और फलन को इंग्लिश में कहते हैं फंक्शन। अब देखिए व्यंजक कहें या फिर फलन, ये दोनों एक ही चीज़ है, ठीक ना। व्यंजक और फलन ये दोनों एक ही चीज़ है। हम व्यंजक को फलन कह सकते हैं, फलन को व्यंजक कह सकते हैं। अधिकतर आपको व्यंजक शब्द का यूज मिलेगा, ठीक है। तो आप अब हम समझ लेते हैं व्यंजक किसे कहते हैं। तो देखिए चर आप समझ गए, अचर समझ गए। अब देखिए गणित में जो होता है चार चिन्ह होता है, प्लस, माइनस, गुणा और भाग, ठीक है ना। ये चार चिन्ह होता है, जोड़, घटाना, गुणा, भाग। तो आप इतना समझ लीजिए कि अगर हम लोग इन तीनों का यूज करके, यानी char achar और ये चारों चिन्हों का उपयोग करके अगर हम कुछ भी लिखते हैं तो उसको हम व्यंजक कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं यहाँ से, चलिए मैं यहाँ से x ले लेता हूँ, ये मैंने x ले लिया, ठीक है, और यहाँ से मैंने माइनस का चिन्ह ले लिया और इसमें से मैंने ये दो ले लिया। अब देखिए x minus दो, ये जो मैंने लिखा इसे हम लोग क्या कहेंगे, व्यंजक कहेंगे, ठीक है। चलिए एक और एग्जांपल ले लेते हैं। मान लीजिए मैंने इसमें से माइनस पाँच ले लिया, ये माइनस पाँच ले लिया। अब यहाँ से मैं क्या ले लेता हूँ, यहाँ से मैं y ले लेता हूँ, ये मैंने y ले लिया। और चलिए मैं यहाँ पे ये तीन जो है ना, मैं यहाँ पे ऊपर लगा देता हूँ, यानी घात के रूप में। फिर इसके बाद हम चलिए ये प्लस का चिन्ह ले लेते हैं। फिर मैं इसमें से क्या ले लेता हूँ, चलिए d ले लेता हूँ, तो ये मैंने d ले लिया। अब देखिए इन तीनों को मिला करके मैंने ये लिखा, तो इसे भी हम लोग क्या कहेंगे, व्यंजक कहेंगे, ठीक है ना। और चलिए कुछ और एग्जांपल ले लेते हैं। मान लीजिए मैंने ये ले लिया रूट तीन, रूट तीन ले लिया। अब यहाँ से ये मैं भाग ले लेता हूँ, यानी कि यहाँ पे बटा ले लेता हूँ। अब इसके बाद हम मैं क्या ले लेता हूँ, चलिए b ले लेता हूँ, तो मैंने यहाँ नीचे b ले लिया, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, चलिए इतना भी लिखते हैं तो इसको क्या कहेंगे, व्यंजक कहेंगे। तो बस आप इतना ही समझिए, इन तीनों को मिला करके हम बहुत कुछ लिख सकते हैं। तो हम जितना भी कुछ लिखेंगे उसको क्या कहेंगे, उसको व्यंजक कहेंगे, उसको फलन भी कह सकते हैं। अब ये जो लिखा है x minus दो, इसको हम लोग व्यंजक भी कह सकते हैं, फलन भी कह सकते हैं। अब ये जो लिखा है इसको भी हम लोग व्यंजक भी कह सकते हैं, फलन भी कह सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग इतना समझिए कि ये सब जो आपको दिया गया है, ठीक ना, ये सब जो आपको दिया गया है ये सब व्यंजक है। अब व्यंजक क्यों है, क्योंकि जो यहाँ पे मैंने लिखा था, देखिए char achar और ये चारों चिन्ह, इन तीनों को मिला करके ये सब लिखा गया है, ठीक है ना। तो इन सभी को हम लोग व्यंजक कहेंगे। लेकिन हमारा इस वीडियो का मेन टॉपिक क्या है कि हमें ये बताना है कि इन सभी व्यंजक में से कौन बहुपद है, कौन बहुपद नहीं है। तो मैं यहाँ पे आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि इसमें से जितना भी व्यंजक है, कुछ व्यंजक बहुपद होगा, कुछ व्यंजक बहुपद नहीं होगा, यानी कि सभी व्यंजक बहुपद नहीं होता है। इसमें से कुछ ही व्यंजक होगा जो बहुपद होगा और कुछ व्यंजक ऐसा होगा जो बहुपद नहीं होगा। तो हमें वही चीज़ बताना है। तो यहाँ पे देखिए आपको बताना होगा कि कौन सा व्यंजक बहुपद है, कौन सा नहीं है। तो ये बताने के लिए आपको एक चीज़ और समझना पड़ेगा, पूर्ण संख्याएं। तो देखिए पूर्ण संख्याएं क्या होती हैं, इसको इंग्लिश में कहते हैं होल नंबर्स। अब देखिए जीरो हो गया, फिर गिनती वाली सभी संख्याएं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ये गिनती ऐसे ही आगे आती जाएगी। तो इसमें जितनी भी संख्याएं मौजूद है उन सभी संख्याओं को हम लोग क्या कहते हैं, पूर्ण संख्या कहते हैं। जैसे तीन को पूर्ण संख्या कहेंगे, चार को पूर्ण संख्या कहेंगे, जीरो को पूर्ण संख्या कहेंगे, हज़ार को पूर्ण संख्या कहेंगे, क्योंकि हज़ार इसमें आएगा ना आगे। तो जितनी भी संख्याएं मौजूद हैं इसमें गिनती वाली संख्या में उन सभी संख्याओं को पूर्ण संख्या कहेंगे और जीरो को भी पूर्ण संख्या कहते हैं, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा।
तो आप समझ गए होंगे पूर्ण संख्या क्या होता है। अब हम लोग आते हैं कि कैसे हम लोग पहचानेंगे कि कौन सा व्यंजक बहुपद है कौन सा नहीं है। तो सबसे पहले हम लोग इसी को ले लेते हैं, पाँच एक्स पर दो घात प्लस तीन। हमें बताना है कि ये जो है, ये जो व्यंजक है ये बहुपद है कि नहीं है। तो देखिए आपको बहुपद बताने के लिए आपको दो चीज़ देखना पड़ता है। क्या क्या चीज़, मतलब दो स्टेप में आपको पता करना रहेगा कि वो बहुपद है कि नहीं। तो देखिए पहला स्टेप में आपको क्या देखना रहेगा, आपको देखना होगा कि बटा के नीचे चर तो नहीं है। अब यहाँ पे एक चीज़ और समझ लीजिए, जब भी मैं चर बोलूँगा, जब भी मैं चर शब्द का यूज करूँगा तो आपके दिमाग में अंग्रेजी का लेटर कोई एक लेटर आना चाहिए, या तो एक्स या तो वाई, चाहे ए बी सी कुछ भी। मतलब चर शब्द का मतलब आपके दिमाग में इंग्लिश का कोई एक लेटर आना चाहिए, और अचर शब्द जब भी मैं बोलूँगा आपके दिमाग में कोई एक संख्या आना चाहिए, ठीक है ना। तो देखिए दो स्टेप में आपको देखना रहेगा। सबसे पहला आपको क्या करना रहेगा, देखना रहेगा कि बटा के नीचे चर तो नहीं है, यानी कि अगर बटा के नीचे चर है तो सबसे पहले उसको हम लोग ऊपर करते हैं। जैसे इसमें देख लीजिए बटा के नीचे यहाँ पे देखिए वाई चर है, तो इसको सबसे पहले ऊपर करेंगे। तो ऊपर करने का भी रूल होता है, हम लोग अभी समझेंगे। इसमें देख लीजिए, इसमें भी बटा के नीचे यहाँ पे चर है तो इसको ऊपर करेंगे। इसमें भी देख लीजिए, यानी कि सबसे पहला काम क्या करना रहेगा, हमें देखना रहेगा कि बटा के नीचे चर अगर है तो उसको सबसे पहले ऊपर करेंगे, ठीक है ना। अब दूसरा स्टेप में क्या करना रहेगा कि हमें जहाँ जहाँ पर चर है उस पर घातों को देखना रहेगा। फिर से सुन लीजिए, जहाँ जहाँ पर चर है उस पर घातों को देखना रहेगा। अगर चर पर सभी घात पूर्ण संख्या है तो वो बहुपद होगा, अगर चर पर सभी घात पूर्ण संख्या नहीं है तो वो बहुपद नहीं होगा। तो हम लोग इसे एग्जाम्पल से समझेंगे तो और अच्छे से समझ आएगा। जैसे इसको देख लीजिए, तो इसमें सबसे पहले बटा के नीचे चर नहीं है तो हम सीधे दूसरा स्टेप में आएंगे कि हम लोग केवल चर पर घातों को देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे चर x है, तो यहाँ पे कितना घात है, दो घात है, तो यहाँ पे आप लिख लीजिए। अब देखिए दो जो होता है ये पूर्ण संख्या होता है, मैंने आपको बता दिया। तो देखिए जब दो पूर्ण संख्या है यानी कि ये बहुपद हो जाएगा, ठीक है ना। देखिए इस वीडियो में हम लोग ये भी सीखेंगे कि बहुपद का घात कैसे पता करते हैं, बहुपद की घात क्या होता है, हम लोग ये भी सीखेंगे। तो चलिए अब हम लोग इस दूसरे वाले क्वेश्चन पे आते हैं। तो इसमें देखिए y पर पाँच घात है प्लस सात वाई है, ठीक है ना। हमें बताना है कि ये बहुपद है कि नहीं। तो सबसे पहला स्टेप क्या करना रहेगा, बटा के नीचे चर है तो ऊपर करना रहेगा। तो देखिए इसमें बटा के नीचे चर नहीं है, तो दूसरा स्टेप में आएंगे तो हम लोग देखेंगे चर जहाँ जहाँ पर उस पर घातों को देखेंगे। तो देखिए चर यहाँ पे, चर यहाँ पे है, यहाँ पे कितना घात है, पाँच घात है, और यहाँ पे कितना घात है, तो देखिए जब कुछ भी घात ना रहे तो एक मान के चलते हैं, तो यहाँ पे एक घात है। तो यहाँ पे देखिए चर दो जगह है और दोनों जगह पाँच घात है फिर एक घात है। तो आप देख सकते हैं पाँच और एक ये दोनों ही क्या है, दोनों ही पूर्ण संख्या है। यानी कि आ, मैंने आपको क्या कहा कि चर पर अगर सभी घात पूर्ण संख्या है तो वो बहुपद होता है। तो देखिए पाँच और एक दोनों पूर्ण संख्या होता है तो ये बहुपद है। अब इसको देख लेते हैं। तो देखिए आ, ये बहुपद है कि नहीं। तो देखिए सबसे पहला काम क्या करेंगे, बटा के नीचे अगर चर है तो उसको सबसे पहले ऊपर करना पड़ता है, ठीक है ना। तो ऊपर करने का रूल होता है, वो रूल क्या होता है चलिए हम लोग उसे सबसे पहले समझ लेते हैं। तो देखिए रूल क्या होता है, यहाँ पे आप लोग देख लीजिए। अगर एक बटे वाई पर तीन घात है तो इसको हम क्या लिखेंगे, वाई पर माइनस तीन घात, यानी कि यहाँ पे तीन घात था, जब ऊपर जाएगा तो ये माइनस तीन घात हो जाएगा, यानी इसको इतना लिख सकते हैं। अब देखिए अगर चार पर चार बटे वाई पर तीन घात लिखा है तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, चार हो जाएगा वाई पर माइनस तीन घात, यानी कि यहाँ पे प्लस था तो ऊपर माइनस हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए इसको क्या लिख सकते हैं, एक बटे वाई पर माइनस पाँच घात, तो ये जब ऊपर जाएगा तो वाई पे प्लस पाँच घात हो जाएगा, ठीक है ना। अब इसको देख लीजिए, तो यहाँ पे देखिए तीन बटे वाई पर माइनस दो घात है, तो ये ऊपर जाएगा तो वाई पे प्लस दो घात हो जाएगा। इसको देख लीजिए पाँच बटे वाई पर माइनस चार घात है, तो ऊपर जाएगा तो पाँच और वाई पर चार घात हो जाएगा। यानी कि आप यहाँ से एक रूल समझ सकते हैं कि अगर बटा के नीचे चर पर जितना घात रहता है ऊपर जाता है तो हम उतना ही लिखते हैं, लेकिन बस चिन्ह बदल जाता है। जैसे कि तीन है तो माइनस तीन हो जाएगा, यहाँ पे तीन है तो माइनस तीन हो जाएगा, माइनस दो है तो प्लस दो हो जाएगा। तो ये रूल होता है, ठीक है ना। तो उसी रूल का उपयोग करके हम लोग चलिए इसको हल करते हैं। तो ये हो जाएगा वाई क्यूब और माइनस ये हो जाएगा तीन वाई पर माइनस दो घात, ठीक है। तो सबसे पहला स्टेप हमने ये कर लिया कि हमने ऊपर कर लिया। अब क्या करेंगे, जहाँ जहाँ पे चर है हम उसको घातों को देखेंगे उस पर। तो यहाँ पे देखिए तीन घात है और यहाँ पे देखिए माइनस दो घात है। तो इसमें आप लोग देखिए तीन तो पूर्ण संख्या है, लेकिन माइनस दो पूर्ण संख्या नहीं है, ठीक है ना। लेकिन मैंने आपको बताया था कि चर पर सभी घात पूर्ण संख्या रहेगा तभी बहुपद होता है, लेकिन इसमें केवल तीन पूर्ण संख्या, ये पूर्ण संख्या नहीं है, इसका मतलब ये बहुपद नहीं है, ठीक है ना। चलिए हम लोग इसे देख लेते हैं अब। तो देखिए बटा के नीचे चर है तो सबसे पहले इसको हम लोग क्या करेंगे, ऊपर करेंगे। तो ये हो जाएगा x पर आठ घात माइनस तीन एक्स पर पाँच घात, ये प्लस, अब ये ऊपर जाएगा तो कितना हो जाएगा, x पर माइनस तीन घात। अब यहाँ पे देखिए चर यहाँ पे, चर यहाँ पे, चर यहाँ पे, घातों को लिख लेते हैं तो ये आठ घात हो जाएगा, यहाँ पे पाँच घात, यहाँ पे माइनस तीन घात। तो देखिए आठ और पाँच तो पूर्ण संख्या है, लेकिन माइनस तीन पूर्ण संख्या नहीं है, इसका मतलब ये भी जो होगा ये बहुपद नहीं है। चलिए इसको देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हो जाएगा x प्लस, इस पर एक घात कर सकते हैं तो ऊपर जाएगा तो x पर माइनस एक घात हो जाएगा, यहाँ पर एक घात भी कर सकते हैं। तो देखिए एक घात हो गया, माइनस एक घात हो गया, तो एक तो पूर्ण संख्या, ये पूर्ण संख्या नहीं है, इसका मतलब ये भी जो होगा बहुपद नहीं होगा। यानी कि आप लोग इस तरह से कह सकते हैं कि अगर बटा के नीचे चर है तो ज़्यादा चांस है कि वो बहुपद नहीं होगा, क्योंकि ऊपर आके वो माइनस हो ही जाएगा, ठीक है ना। हमेशा नहीं कह सकते हैं, लेकिन अधिकतर यही होगा कि अगर बटा के नीचे चर है तो वो बहुपद नहीं होगा, ठीक है ना। चलिए इसको समझ लेते हैं। हमने रूट वाला भी लिया है।
तो देखिए रूट के आ, रूट में x है प्लस दो एक्स है, हमें बताना है कि ये बहुपद है कि नहीं। तो हम लोग कैसे बताएंगे, देखिए तो आप लोग यहाँ से ध्यान से सुनिएगा। अगर रूट के अंदर कोई चर आ जाए, फिर से सुनिए, अगर रूट के अंदर कोई चर आ जाए तो हम लोग सबसे पहले वो रूट को हटाते हैं। अब हटाने का भी रूल होता है, क्या रूल होता है, अगर रूट के अंदर कुछ भी लिखा है तो रूट हटाना रहेगा तो एक बटे दो घात हम करते हैं, यानी कि रूट का मतलब एक बटे दो ही घात होता है। तो यहाँ पे रूट एक्स है तो इसका मतलब होगा एक्स पर एक बटे दो घात। हम रूट एक्स लिखें चाहे एक्स पर एक बटे दो घात लिखें, दोनों बात बराबर है। ये हो जाएगा प्लस, फिर ये हो जाएगा दो एक्स। अब यहाँ पे एक घात कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए हम लोग क्या करेंगे, चर पर घातों को देखिए तो यहाँ पे घात कितना है एक बटे दो, यहाँ पे घात कितना है एक, ठीक है ना। अब देखिए एक तो पूर्ण संख्या होता है, लेकिन एक बटे दो पूर्ण संख्या नहीं है, इसका मतलब क्या होगा कि ये भी जो होगा बहुपद नहीं है। अब इसको देख लेते हैं, तो इसको भी देख लेते हैं कैसे हल करेंगे। देखिए ये हो जाएगा तीन एक्स पे पाँच घात फिर प्लस। अब देखिए यहाँ पे रूट में एक्स पर चार घात है, तो इसको कैसे हल करेंगे, तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे देखिए रूट में एक्स पर चार घात है, तो रूट का मतलब एक बटे दो घात होता है। तो देखिए ये हो जाएगा एक्स पर चार घात, ये अंदर वाला हो गया, और रूट का मतलब एक बटे दो होता है, तो एक बटे दो घात मैंने कर दिया। अब देखिए चार घात भी है, एक बटे दो घात भी है, तो घातों का गुणा होता है। तो देखिए ये चार घात हो गया, फिर गुणे एक बटे दो घात, तो गुणा करेंगे तो दो दूना चार और दो एकम दो, एक्स पर दो घात, यानी कि ये जो है ना ये एक्स स्क्वायर के बराबर है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इसके बराबर एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं, यानी कि ये हल करके कितना आ जाएगा एक्स पर स्क्वायर। तो अब आप देखिए चर पर घातों को लिखिए, यहाँ पे चर है, यहाँ पे चर है, यहाँ पे देखिए पाँच घात है और यहाँ पे दो घात है। अब आप देख सकते हैं कि पाँच और दो दोनों ही पूर्ण संख्या होता है, यानी कि ये जो है ये बहुपद है। अब इसको देख लेते हैं, तो देखिए यहाँ पे चर पर तीन घात है, यहाँ पे कितना घात है दो बटे तीन। तो देखिए तीन तो पूर्ण संख्या है, लेकिन दो बटे तीन पूर्ण संख्या नहीं है, इसका मतलब ये भी जो होगा बहुपद नहीं होगा। अब हम लोग इसको देख लेते हैं, तो देखिए चर कहाँ पे, चर यहाँ पे, चर यहाँ पे, यहाँ पे घात कितना है चार, यहाँ पे घात है दो। अब देखिए चार और दो दोनों पूर्ण संख्या है, इसका मतलब ये जो होगा बहुपद होगा, ठीक है ना। यहाँ पे रूट में पाँच है, इसका कोई मतलब नहीं है। अगर रूट के अंदर कोई चर रहता तब हम लोग एक बटे दो घात करते हैं, लेकिन रूट के अंदर कोई संख्या आ जाए तो उसको एक बटे दो करने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक ना, क्योंकि बहुपद पता करने के लिए हम लोग केवल चर पे घातों को ही देखते हैं। तो I hope आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि हम लोग बहुपद कैसे पहचान सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग बहुपद पहचान सकते हैं। अब हम लोग ये समझ लेते हैं बहुपद की घात क्या होता है, ठीक ना। बहुपद की घात यानी कि डिग्री ऑफ polynomial, तो इसी चीज़ को हम लोग समझ लेते हैं। तो देखिए जितना भी बहुपद है, यानी कि जो बहुपद होगा उसी में बहुपद की घात हम लोग बताते हैं, जो बहुपद नहीं होगा उसमें बहुपद की घात नहीं होगा।
एग्जाम्पल के लिए देखिए ये बहुपद है तो इसमें बहुपद की घात होगा, इसमें भी होगा, लेकिन ये बहुपद नहीं है तो इसमें बहुपद की घात नहीं होगा। तो ये जो बहुपद है इसमें बहुपद की घात क्या होगा, तो देखिए चर पर सबसे बड़ी घात को ही बहुपद की घात कहते हैं। तो देखिए इसमें सबसे बड़ी घात दो है तो इस बहुपद की घात दो हो गया, ठीक है। अब इसमें देख लेते हैं, तो देखिए ये बहुपद है लेकिन बहुपद की घात क्या है, तो देखिए हम लोग चर पर घातों को देखेंगे तो चर पर पाँच घात है, एक घात है, तो पाँच बड़ा है यानी कि इस बहुपद की घात पाँच हो गया, ठीक है ना। अब ये जो बहुपद नहीं है तो जब बहुपद नहीं है तो बहुपद की घात भी नहीं होगा, ये भी बहुपद नहीं है तो बहुपद की घात भी नहीं होगा। ये नहीं है कि हम लोग कह देंगे कि इस बहुपद की घात आठ है, ये नहीं, जो बहुपद है उसी में घात होगा बहुपद की। इसको देख लेते हैं, ये बहुपद नहीं है तो घात भी नहीं होगा, ये भी नहीं है तो इसमें भी घात नहीं होगा, ये बहुपद है तो इसमें बहुपद की घात होगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने चर पर पाँच घात किया, दो घात किया, तो पाँच बड़ा है यानी इस बहुपद का घात पाँच है, ये आंसर हो जाएगा। ये बहुपद नहीं है तो घात नहीं होगा। अब इसको देख लेते हैं तो सबसे बड़ी घात चार है तो इस बहुपद का घात चार हो गया। तो चलिए हम लोग इतना समझ लें। अब मैं आपको एक सवाल दे देता हूँ। तो देखिए सवाल क्या है, आप लोग इसे हल करके ज़रूर बताइएगा। यहाँ पे मैंने दो सवाल लिया है, ठीक है ना, मैंने दो व्यंजक लिया हुआ है। आपको बताना है कि इन दोनों व्यंजक में ये बहुपद है कि नहीं है और ये बहुपद है कि नहीं है, बस आपको इतना ही बताना है। तो देखिए इतना सरल तरीके से मैंने आपको समझा दिया। तो मैं आपसे केवल एक चीज़ मांगना चाहूँगा कि आप लोग इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्त के साथ ज़रूर शेयर करिएगा, क्योंकि अगर आपको समझ आ गया है तो उन्हें भी समझ में आ जाएगा।